हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? लास्ट लेक्चर में हमने डिटरमिनेंट पे कुछ क्वेश्चंस किए थे, आज हम उसी सिलसिले को आगे लेके चलेंगे। और ये हमारा एक क्वेश्चन रह गया था लास्ट लेक्चर में, अच्छा क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करें, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये। <coughs> ट्राई करो आप इसको। सो, चलते हैं इसके सॉल्यूशन पे। यहाँ देख के आपको क्या लग रहा है कि ये वन से ये वन जा सकता है, इस वन से ये वन जा सकता है, इस वन से ये वन जा सकता है। सो, आप लोग क्या कर सकते हो कि row two goes to row two minus row one. जैसे ये जाएगा ये वन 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 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा sine A sine B sine C. इस साइन ए से ये साइन ए जा सकता है, साइन बी से साइन बी जा सकता है, साइन सी से साइन सी जा सकता है। सो, इस ट्रांसफॉर्मेशन को लगाने के बाद मैंने एक और ट्रांसफॉर्मेशन लगा दिया कि row three goes to row three minus row two. अब मेरे पास जो डिटर्मिनेंट बना है वो क्या बना है, one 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 sine A sine B sine C, और लास्ट में मेरे पास क्या बचा है, sine square A sine square B sine square C, ये बचा है मेरे पास। अब आप लोगों ने क्लास इलेवंथ में सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल में साइन रूल पढ़ा था। साइन रूल क्या बोलता है हमें, साइन रूल हमें क्या बोलता है कि ये मान लो आपके पास कोई ट्रायंगल है, ये आपका एंगल ए, ये एंगल बी, ये एंगल सी, ए के सामने वाली साइड ए है, इसके सामने वाली बी है, इसके सामने वाली सी है। <coughs> सो साइन रूल आपको क्या बोलता है कि sine A by A, sine B by B, sine C by C, इनका रेशियो किसके बराबर है, कोई कांस्टेंट के के। सो हम यहाँ से साइन ए को क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम लोग साइन ए को लिख सकते हैं ए के, साइन बी को हम लिख सकते हैं बी के, साइन सी को हम लिख सकते हैं सी के, <coughs> लिख सकते हैं। जैसे ये लिखेंगे, जैसे ये लिखेंगे हमारे पास डिटर्मिनेंट क्या बन जाएगा, वन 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 ए के बी के सी के। के मैंने ले लिया कॉमन, के मैंने ले लिया कॉमन, यहाँ पे मेरे पास बच गया ए बी सी, यह आएगा मेरे पास ए स्क्वायर के स्क्वायर, यह आएगा बी स्क्वायर के स्क्वायर, यह आएगा C square K square. K square भी मैंने यहाँ से ले लिया कॉमन, यह बन गया मेरे पास A square B square C square. आपने एक डिटर्मिनेंट की वैल्यू याद कर रखी है, one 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 X Y Z X square Y square Z square. यहाँ पे एक्स की जगह ए है, वाई की जगह बी है और जेड की जगह सी है। इसकी जो वैल्यू आती है वो क्या आती है, के क्यूब पहले था, इसकी जो वैल्यू आती है वो आती है एक्स माइनस वाई, एक्स की जगह ए है, वाई की जगह बी है, वाई माइनस जेड मतलब बी माइनस सी और जेड माइनस एक्स मतलब सी माइनस ए, और इसकी वैल्यू हमें दे रखी है जीरो। इसकी वैल्यू जब हमें जीरो दे रखी है, इसका मतलब क्या हुआ कि A is equal to B, B is equal to C या C is equal to A, इसका मतलब A is equal to B is equal to C, मतलब ये जो ट्राइंगल हुआ वो हमारा कैसा हुआ, इक्विलेटरल ट्राइंगल। ये हमारा कैसा हुआ, इक्विलेटरल ट्राइंगल। आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, इसमें एसओटी का भी यूज था और एक अच्छा सवाल था ये। अब हम आगे चलते एक और सवाल करेंगे, आगे चलते एक और सवाल करेंगे। अब आप लोग एक सवाल करो, आप एक लोग एक सवाल लिखो, value of A minus X का whole square, B minus X का whole square, C minus X का होल स्क्वायर, हम्म, यहाँ पे है ए माइनस वाई का whole square, B minus Y का whole square, C minus Y का होल स्क्वायर, यहाँ पे ए माइनस जेड का whole square, B minus Z का whole square, C minus Z का होल स्क्वायर। आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। आपको क्या करना है, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। ये एक फैक्टर थ्योरम का क्वेश्चन है, ये एक फैक्टर थ्योरम का क्वेश्चन है। <coughs> आप लोगों को फैक्टर थ्योरम मैंने कराई थी properties of determinant वाले लेक्चर में। आप लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करो, अच्छा सवाल है ये, इससे आपको फैक्टर थ्योरम के कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे अच्छे से। I hope आपने इस क्वेश्चन को ट्राई कर लिया होगा। अब हम चलते हैं इसके सॉल्यूशन पार्ट पे। अब हम चलते हैं इसके सॉल्यूशन पार्ट पे। हमें ये दे रखा है डिटर्मिनेंट, हमें ये दे रखा है डिटर्मिनेंट। अगर हम इसमें ए की वैल्यू बी के इक्वल पुट करें, अगर हम इसमें ए को बी के इक्वल पुट करें तो A minus X, A minus Y, A minus Z, A minus X, B mine, A minus Y, A minus Z, दोनों की वैल्यू सेम आ जाएगी, दो रो आइडेंटिकल आ जाएगी, मतलब डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो। अगर ए बराबर बी है तो हमारा डिटर्मिनेंट आ रहा है वो क्या आ रहा है, जीरो। सिमिलरली अगर हमारा बी सी के बराबर है, सिमिलरली अगर हमारा बी भी सी के इक्वल है, सो बी माइनस एक्स का whole square, B minus Y का whole square, B minus Z का होल स्क्वायर, सी भी अगर बी के बराबर है तो बी माइनस एक्स का whole square, B minus Y का whole square, B minus Z का होल स्क्वायर। इसके लिए भी ये वाली रो और ये वाली रो आइडेंटिकल आ गई, मतलब जो हमारी डिटर्मिनेंट है उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे जीरो।
अब अगर हम a की वैल्यू c के इक्वल पुट कर दे, अगर हम a की वैल्यू c के इक्वल पुट कर दे तो यहाँ पे हमारा a minus x का whole square, a minus y का होल स्क्वायर, a minus z का होल स्क्वायर, और c की वैल्यू अगर a के बराबर होगी तो a minus x का whole square, a minus y का whole square, a minus z का होल स्क्वायर, मतलब पहली रो तीसरी रो सिमिलर है, डिटर्मिनेंट की वैल्यू आएगी वो आएगी हमारी जीरो। अब, अब अगर मैं x की वैल्यू y के इक्वल पुट करूं, अगर मैं x को y के इक्वल पुट करूं, यह आएगा a b c minus x minus x minus x, यहाँ पे भी आ जाएगा a minus x b minus x c minus x, पहला कॉलम दूसरा कॉलम बराबर हो जाएगा, इसके लिए भी हमारी जो डिटर्मिनेंट की वैल्यू आएगी वो आएगी जीरो। सिमिलरली y बराबर z के केस में भी डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो आएगी और z बराबर x के केस में भी जो हमारी डिटर्मिनेंट है उसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। सो, जैसे ही हमने ये वैल्यूज पुट की हमारी डिटर्मिनेंट की वैल्यू आ गई जीरो। इसका मतलब a minus B हमारा एक फैक्टर है, a minus B हमारा एक फैक्टर है, b minus सी हमारा एक फैक्टर है, c minus ए हमारा एक फैक्टर है, x minus Y भी हमारा एक फैक्टर है, y minus Z भी हमारा एक फैक्टर है और z minus x भी हमारा एक फैक्टर है। <coughs> सो हम इस डिटर्मिनेंट को, हम इस डिटर्मिनेंट को क्या लिख सकते हैं? अगर हमारे पास कोई फैक्टर दिए हुए होते थे, मान लो हमारे पास इक्वेशन ऐसी हुआ करती थी, तो हम उसको क्या लिख सकते थे, x minus alpha x minus beta. तो इसको भी हम ये लिख देंगे क्या, a minus b, b minus c, c minus a, x minus y, y minus z, z minus x. लेकिन इसका कॉफिशिएंट वन था इसलिए यहाँ पे वन था। अगर हमें इसका कॉफिशिएंट भी मैनेज करना है तो हमें इधर कोई कांस्टेंट के लगाना होगा, इधर हमें कोई कांस्टेंट के लगाना होगा, ठीक है। अब हम क्या इन दोनों को सॉल्व करना है तो हमें ए बी सी इनकी कुछ वैल्यूज रखनी होगी, इनकी कुछ वैल्यूज हम लोगों को रखनी होगी। सो हम क्या करते हैं, ए की वैल्यू रख लेते हैं माइनस वन, बी को हम रख लेते हैं जीरो, सी को हम रख लेते हैं वन, एक्स को हम लोग रख लेते हैं वन, वाई को जीरो और जेड को माइनस वन। कुछ भी रख सकते हो आप अपनी मर्जी, लेकिन वैल्यूज छोटी हो तो ज़्यादा बढ़िया होगा। अब जैसे ही हमने इसको minus one minus zero minus one हो गया, बी माइनस सी भी क्या हो गया minus one, C minus A भी क्या हो गया, सी माइनस ए कितना हो गया two, one minus one two, X minus Y, X minus Y हो गया हमारा one, Y minus Z, Y minus Z हो गया हमारा वन, और Z minus X, Z minus X minus one minus one minus two. So हमारा ये क्या आ गया, इस माइनस से ये माइनस मैनेज हो गया, टू टू ज़ा फोर, ये हमारा आ गया फोर के, ये हमारा आ गया फोर के।
ठीक है, आप लोगों को इतना समझ आया होगा। अब हम इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू भी निकाल लेते हैं। हमारे पास डिटर्मिनेंट की एक वैल्यू क्या आ गई, फोर के। ठीक है, एक वैल्यू आ गई हमारे पास फोर के। ओहो, मैंने क्या वैल्यूज रखी थी, ए को माइनस वन रखा था, बी को जीरो रखा था, सी को वन रखा था, एक्स को वन रखा था। ठीक है, अब हम रखते हैं इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू। अब हम रखते हैं यही वैल्यू इस डिटर्मिनेंट के अंदर। So minus one minus one कितना हो गया, टू, टू का square four, minus one zero one, A minus Z ये भी क्या गया zero, B minus X zero minus one one, B minus Y zero zero zero, B minus Z, B minus Z हो गया zero one one, C minus X, C minus X आ गया हमारा zero, C minus Y, C minus Y आ गया वन, और C minus Z, C minus Z आ गया हमारा टू। अब हम सॉल्व कर लेते हैं इस डिटर्मिनेंट को। अब हम सॉल्व कर लेते हैं इस डिटर्मिनेंट को। इसकी वैल्यू हमारे पास आ चुकी है ऑलरेडी फोर के, इसकी वैल्यू आ चुकी है हमारे पास ऑलरेडी फोर के, फोर ये zero minus one minus one two minus zero plus zero, ये हमारे पास आ गया minus four minus two minus six. K की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस सिक्स बाई फोर, इसकी वैल्यू आ गई माइनस थ्री बाई टू। अच्छा क्वेश्चन था, सॉल्व हो गया। अब हम चलते हैं आगे, अब हम चलते हैं आगे, अब हम चलते हैं आगे, अब हम चलते हैं आगे और हेडिंग लगाइए आप लोग product ऑफ determinants. अब आप लोग हेडिंग लगाइए product ऑफ, आप लोग हेडिंग लगाइए product ऑफ determinants. हम लोगों ने म-, मैट्रिक्स multiplication में देखा था कि मैट्रिक्स multiplication सिर्फ रो बाई कॉलम के लिए पॉसिबल है, और उसमें कंडीशन क्या होती थी, उसमें कंडीशन होती थी कि ए हमारा अगर ऐसा दे रखा है कुछ इस ऑर्डर का, बी हमें दे रखा है क्यू क्रॉस आर का, और ए हमें दे रखा है एम क्रॉस एन का, तो ए बी का multiplication तभी पॉसिबल होता जब पहले में नंबर ऑफ कॉलम्स दूसरे में नंबर ऑफ रोज क्या हो, बराबर हो। और इसका जो ऑर्डर दिया जाता था वो क्या दिया जाता था, एम क्रॉस आर।
आई होप आपको ये याद होगा, आई होप आपको ये याद होगा। <coughs> लेकिन डिटर्मिनेंट की multiplication में एक चीज़ आपको याद रखनी है कि डिटर्मिनेंट का multiplication तभी पॉसिबल होगा जब क्या होगा, जब दोनों डिटर्मिनेंट का ऑर्डर क्या हो, सेम हो। क्या हो, ऑर्डर सेम हो। So order should be same, order क्या हो हमारे पास, सेम हो। ऑर्डर क्या हो हमारे पास, सेम हो। और मैट्रिक्स के केस में सिर्फ रो बाई कॉलम पॉसिबल था, सिर्फ रो बाई कॉलम पॉसिबल था। डिटर्मिनेंट के केस में जो वेज ऑफ multiplication है वो सभी तरह से पॉसिबल है। मतलब हम रो बाई रो भी कर सकते हैं, हम रो बाई रो भी कर सकते हैं, हम कॉलम बाई कॉलम भी कर सकते हैं, हम कॉलम बाई कॉलम भी कर सकते हैं, हम रो बाई कॉलम भी चलेगा यहाँ पे, और कॉलम बाई रो भी चलेगा। <coughs> चारों तरफ से पॉसिबल है। अब ये पॉसिबल क्यों है? क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा है कि डिटर्मिनेंट की पहली प्रॉपर्टी में कि determinant of A is always equal to determinant of A transpose. अगर रो बाई रो करेंगे, अगर इस रो का हम ट्रांसपोज ले ले तो इसकी जो रोज होगी वो इसका कॉलम बन जाएगा, तो रो बाई कॉलम भी पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि इसकी, इसकी वैल्यू क्या होगी, सेम होगी। सिमिलरली अगर हम पहली मैट्रिक्स का ट्रांसपोज ले लेंगे तब भी दोनों की डिटर्मिनेंट की वैल्यू सेम रहेगी। पहले का, पहले जो रोज थी वो अब कॉलम बन जाएगी, पहले जो कॉलम्स थी अब जो, अब वो रो बन जाएगी। तो रो की जगह हम कॉलम भी लिख सकते हैं और यहाँ पे हम रो की जगह कॉलम लिख सकते हैं। इस तरह से चारों वेज ऑफ multiplication पॉसिबल है इन केस ऑफ determinants. अब हम समझते हैं इसको बेटर एग्जाम्पल के साथ, इसको हम समझते हैं बेटर एग्जाम्पल के साथ, इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल के साथ। अब आपको क्या होगा, आपको determinants दे रखी होगी, आपको क्या दे रखी होगी, determinants. या तो आपको ऐसे दे रखा होगा, और जो दूसरी डिटर्मिनेंट होगी वो आपको ऐसे दे रखी होगी, जो दूसरी डिटर्मिनेंट होगी वो आपको ऐसे दे रखी होगी कुछ x one x two x three y one y two y three z one z two z three. अब आपको अगर इनका product करना है, इन, अगर आपको इनका product करना है तो मैं आपको एक एडवाइस दूंगा कि आप रो बाई रो में जाइए हमेशा। आप किसमें जाइए, रो बाई रो में जाइए। क्यों? क्योंकि वहाँ पे विजुअलाइज करना आसान होता है। आपको ऐसे product नहीं पूछेगा, आपको ये चीज़ दे रखी होगी, आपको इसमें स्प्लिट करना होगा इन चीज़ों को। इसीलिए आपको जो बेस्ट मेथड है वो है आप रो बाई रो में जाइए हमेशा। कर सभी तरह से कर सकते हैं, बट रो बाई रो में जाना ज़्यादा अच्छा होगा। अब हम चलते हैं इसके product पे। इसका अगर हम product करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, A one X one प्लस में B one Y one plus में सी वन जेड वन। मैं रो बाई रो ही जा रहा हूँ। <coughs> इधर करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, A two A one X two plus में B one Y two plus में सी वन जेड टू। यहां करूंगा तो क्या आएगा मेरे पास, A one X three plus में B one X Y three plus में सी वन जेड थ्री। इधर करूंगा तो क्या आएगा मेरे पास, A two X one plus में B two Y one plus में सी टू जेड वन। यहां करूंगा तो क्या आएगा, A two X two plus में B two Y two plus में सी टू जेड टू। यहां करूंगा तो A two X three plus में B two Y three plus में सी टू जेड थ्री। यहां करूंगा तो A three X one B three Y one C three Z one. यहां आएगा मेरे पास A three X two B three Y two C three Z two और यहां आएगा मेरे पास A three X three B three Y three plus में three C three Z three. अब आपको क्या दे रखा होगा, आपको product तो दे रखा होगा और आपको इंडिविजुअल determinants में इसे स्प्लिट करना होगा। इसको हम और अच्छे से समझते कुछ क्वेश्चंस के साथ। पहला क्वेश्चन आप लोग लिखो, पहला क्वेश्चन आप लोग लिखो, हम कैसे स्प्लिट करेंगे वो देखते हैं। अब हम आपको जो पहला सवाल दे रखा है, आपको जो पहला सवाल दे रखा है वो है value of two Y one Z one Y one Z two plus में वाई टू जेड वन। यहाँ पे आपको दे रखा है Y one Z three plus में वाई थ्री जेड वन। यह आपको दे रखा है Y one Z two plus में वाई टू जेड वन। यह आपको दे रखा है two times Y two Z two, यह है Y two Z three plus में वाई थ्री जेड टू, यह है आपका two Y three Z three, यह है आपका Y two Z three plus में जेड टू वाई थ्री और यहाँ है आपका Y one Z three plus में जेड वन वाई थ्री। ये आपको दे रखा है, ये आपको दे रखा है। अब आप लोग एक बार ट्राई करें इस पे, इसे स्प्लिट करने की कोशिश करें, अगर आप लोग इसे स्प्लिट हो तो।
ट्राई करो स्प्लिट करने की इसे। मैं करता हूँ इसे स्प्लिट। यहाँ पे मैं दे रखा है two times Y one Z one, मैं इसे लिख सकता हूँ Y one Z one plus Y one Z one. Similarly इसको मैं लिख सकता हूँ वाई टू जेड टू, और इसे मैं लिख सकता हूँ Y three Z three plus में Y three Z three. Okay, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं। अब हमें इसे दो DETERMINANTS में स्प्लिट करना होगा, तभी हम इसकी वैल्यू आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगे। करने की कोशिश करें। मान लो ये है हमारा पहला DETERMINANT, ये है हमारा दूसरा DETERMINANT, यह हमें दे रखा है वाई वन या दे रखा है जेड वन, मतलब या हमारा कहीं होगा वाई वन या हमारा कहीं होगा जेड वन, या हमें दे रखा है Y one Z one Y one Z one. इसका मतलब क्या हो गया, Y one Z one Y one Z one, मतलब यहाँ भी हमारा कहीं वाई वन है, यहाँ भी हमारा कहीं जेड वन है। ठीक है, समझ आ रहा है? अरे अरे अरे, यह आपका जेड वन है और यह आपका वाई वन है। तीसरी हमें कुछ देर नहीं रखा तो यहाँ पे होगा जीरो जीरो। अब हमें यहाँ पे दे रखा है वाई वन, यहाँ पे जेड टू, तो यहाँ पे वाई वन होगा तो यहाँ पे होगा जेड टू, यहाँ पे जेड वन है तो यहाँ पे होगा वाई टू, यह होगा zero. Y one Z three Z one Y three zero. अब हम ये तो आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगे, क्यों? क्योंकि हमें दे रखा है Y one Z two, Y one यहाँ होगा तो जेड टू यहाँ का ही होगा, और Y two Z one, Z one यहाँ है तो वाई टू यहाँ का ही होगा, मतलब ये भी जीरो। और सिमिलरली हम इस तरह से लिख सकते हैं वाई थ्री ये होगा, ये होगा हमारा जेड थ्री, ये होगा हमारा जीरो। तीन जीरो यहाँ, तीन जीरो यहाँ, जीरो इंटू जीरो, DETERMINANT की वैल्यू आ गई हमारी जीरो। आपको स्प्लिट करना आया होगा इस एग्जाम्पल के साथ। अब हम चलते हैं अगले एग्जाम्पल में, उसमें भी आपको स्प्लिट ही करनी है चीज़ों को, उसमें भी आपको स्प्लिट ही करना है। उसमें भी आपको चीज़ों को करना है स्प्लिट। या आपको दे रखा है वन प्लस अल्फा, या दे रखा है वन प्लस बीटा, या वन प्लस गामा, या दे रखा है वन प्लस अल्फा जेड, या one plus beta Z, one plus gamma Z, one plus alpha Z का स्क्वायर, वन प्लस बीटा जेड का square, one plus gamma Z का स्क्वायर। ये आपको दे रखा है, ये आपको दे रखा है। आप लोग इसे सॉल्व करो, आप लोग इसे सॉल्व करो।
चलो मैं करता हूँ इसको स्प्लिट अब, इसे मैं कर लेता हूँ स्प्लिट। मैंने बनाई दो DETERMINANTS, यह हमें दे रखा है वन, यह हमें दे रखा है अल्फा, तो यहाँ पे भी होगा वन, यह हमें अल्फा दे रखा है, यह हमें अल्फा दे रखा है, वन इंटू वन और अल्फा इंटू वन, और तीसरा कुछ नहीं दे रखा, मतलब यहाँ भी जीरो होगा कहीं और यहाँ भी जीरो होगा। अब वन यहाँ पे तो यहाँ पे भी कहीं वन होगा, यहाँ अल्फा है तो यहाँ कहीं जेड होगा और यहाँ होगा जीरो, यहाँ वन है तो यहाँ भी कहीं वन होगा, अल्फा इंटू जेड स्क्वायर तो यहाँ कहीं जेड स्क्वायर होगा, यह होगा zero, one plus beta, so यहाँ पे हमारा कहीं वन होगा, one into one one, beta into one beta zero, one into one beta into Z beta Z, one into one plus beta Z square, यह आ गया हमारा one, one into one one, gamma into one gamma, ये जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी zero, zero into zero, determinant की वैल्यू आ गई हमारे पास जीरो, determinant की वैल्यू आ गई हमारे पास जीरो। अब हम चलते हैं अगले सवाल पे। यहाँ कहीं आपको दे रखा है वन वन वन, या आपको दे रखा है कोस अल्फा माइनस बीटा, यहाँ आप लोगों को दे रखा है cos alpha minus gamma, cos beta minus gamma, या आपको दे रखा है कोस बीटा माइनस अल्फा या कोस गामा माइनस अल्फा, या आपको दे रखा है कोस गामा माइनस बीटा, और या आपको दे रखा है वन। आप लोगों को इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, इसको, इसको भी आपको स्प्लिट ही करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यह अभी हम product of determinant के अंदर पढ़ रहे हैं तो आपको पता चल रहा है कि हाँ इसके, इसे स्प्लिट करना है। आप ऐसे कई क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे तो आपको और इस टॉपिक की इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग होने लग जाएगी, ताकि आपको पता चल जाए कि कब हमें determinant को स्प्लिट करना है, कब नहीं करना है। सो, आप लोग इसे ट्राई करो स्प्लिट करने की। मैं तो अपने अचार बना देता हूँ, ये लो मैंने तो अपने अचार बना लिए, आप लोगों ने ट्राई किया होगा। यहाँ पे आपको beta minus alpha gamma minus alpha दिख रहा है, तो यह आपको चेंज कर सकते हो जी बिल्कुल। क्या, अरे cos alpha minus alpha, cos zero भी तो वन होता है। यहाँ पर, यहाँ पे आपको alpha minus beta gamma minus beta दिख रहा है, तो यह आप क्या लिख सकते हो, कॉस बीटा माइनस बीटा, और सिमिलरली यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, कॉस गामा माइनस गामा। ये ओपन बनेगा, ये ओपन होगा तो क्या बनेगा, चलो इसे सॉल्व कर ही लेते हैं पूरा। ये हमारे पास ओपन होगा cos alpha dot cos alpha plus में साइन अल्फा डॉट में साइन अल्फा। ये हमारे पास ओपन होगा cos beta cos alpha plus sine beta sine alpha. याद है ना कॉस एल ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है? कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है cos A cos B plus में sine A sine B. Okay, यहाँ पे होगा हमारे पास cos gamma cos alpha plus sine gamma sine alpha. यहाँ पे आप लोग क्या लिख सकते हो? Cos alpha cos beta plus में साइन अल्फा साइन बीटा। यहाँ पे आप लोग लिख सकते हो cos beta dot cos beta plus में sine beta dot sine beta. यहाँ पे आप लोग लिख सकते हो cos gamma cos beta plus में साइन गामा साइन बीटा। समझ में तो आ रहा है ना? Cos alpha cos gamma plus में साइन अल्फा साइन गामा, इसको आप लिख सकते हो cos beta cos gamma plus में साइन बीटा साइन गामा। इसे आप लिख सकते हो cos gamma cos gamma plus में साइन गामा साइन गामा लिख सकते हो। अब आप इसे स्प्लिट कर सकते हो क्या, कैसे, determinant one into determinant two के फॉर्म में। ये हमने बना दिया डिटर्मिनेंट वन का बॉक्स, ये हमने बना दिया डिटर्मिनेंट टू का हथियार। यहाँ पर, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है कॉस अल्फा, तो यहाँ पे डेफिनेटली कॉस अल्फा होगा। Cos alpha cos alpha multiply में मतलब यहाँ पे भी हमारे पास कहीं कॉस अल्फा होगा, प्लस में साइन अल्फा साइन अल्फा मतलब यहाँ भी कहीं साइन अल्फा होगा और यहाँ भी कहीं साइन अल्फा होगा, और आगे कुछ नहीं है मतलब यहाँ जीरो होगा यहाँ जीरो होगा। यह हमें दिख रहा है कॉस अल्फा कॉस बीटा मतलब यहाँ कहीं होगा हमारा कॉस बीटा, और साइन अल्फा साइन बीटा मतलब यहाँ कहीं होगा हमारा साइन बीटा, और यहाँ होगा हमारा zero. Similarly cos alpha cos gamma sine alpha sine gamma मतलब यहाँ होगा हमारा कॉस गामा साइन गामा, ये जीरो। या आइए, या आपको कॉस अल्फा तो दिख गया, कॉस बीटा चाहिए, या आपका आ गया कॉस बीटा। साइन अल्फा आपको नजर आ रहा है, क्या चाहिए, साइन बीटा, तो साइन बीटा यहाँ पे लिख देते, या जीरो। अब इस केस को देखते हुए लग ही गया कि भाई यहाँ पे होगा हमारा कॉस गामा, यहाँ पे होगा हमारा साइन गामा, ये होगा जीरो, ये पूरे जीरो है, ये पूरे एलिमेंट जीरो है, तो इस, इस डिटरमिनेंट की वैल्यू भी जीरो आएगी, इसकी भी वैल्यू जीरो आएगी। ये हमने कर लिया बढ़िया सवाल। हमारा सवालों का सिलसिला यहाँ पे product of determinant में एंड करते हुए हम, और अब हम आगे चलते हैं कुछ और बातें कर लेते हैं। अब हम आगे चलते हैं कुछ और बातें कर लेते हैं। अब हम लोग कर लेते हैं कुछ और बातें, कुछ और बातें कर लेते हैं, अच्छी अच्छी बातें।
अब क्या कर लेते हैं हम लोग, बात कर लेते हैं application of determinants की। अब हम लोग बात कर लेते हैं application of determinants की। सो आप लोग लिखिए application of determinants. Determinants की कई application है। पहली application तो आपने पढ़ रखी है जब आपने class 11 में स्ट्रेट लाइन पढ़ा था, और यूँ कह दो आपकी सारी application class 11 में स्ट्रेट लाइन में पढ़ रखी है। पहली application जो है वो है एरिया ऑफ ट्रायंगल। determinant का use area of triangle calculate करने में भी आता है। determinant का यूज आपके एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने में भी आता है। एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है? एरिया ऑफ ट्रायंगल होगा half X one X two X three Y one Y two Y three one one one. This is the area of triangle, this is the area of triangle. और इसका हमें लेना होगा मोड, इसका हमें लेना होगा मोड। क्यों? क्योंकि एरिया कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। इसे आप लोग जब ओपन करोगे, इसे आप लोग जब ओपन करोगे तो आपके पास क्या आएगा, एक्स वन को ऐसे ही रखो, Y two minus Y three minus ये कहाँ, हाँ चलो ठीक है, Y one X two minus X three plus में one X two Y three minus Y two X three, ये और इसका मोड लेना है हमें। आप लोग इसे करो open, X one Y two minus Y three minus में X two Y one, X two Y one यहाँ से आएगा और एक्स टू वाई थ्री यहाँ से आएगा, प्लस में एक्स टू वाई थ्री यहाँ से आपके पास आ गया, प्लस में x three Y one minus में वाई टू एक्स थ्री, इसका मोड। अब आप लोग क्या करो, इसको लिख दो half times mod of X one Y two minus Y three, यहाँ से आप लोग ले लो X two common, minus X two आपने कॉमन ले लिया, आपके पास क्या आ गया, या प्लस एक्स टू लो, आपके पास क्या आ जाएगा Y three minus Y one plus में X three Y one minus Y two. ये फॉर्मूला आपने छोटी क्लासेस में पढ़ रखा है, नाइन टेंथ में भी, ठीक है। ये दिख रहा है ना नीचे से, हाँ दिख रहा है। ये फॉर्मूला आपने छोटी क्लासेस में पढ़ रखा है। अब हम चलते हैं इसकी दूसरी application पर, अब हम चलते हैं इसकी दूसरी application पर।
लिखो हेडिंग एरिया ऑफ कोलिनियरिटी। क्या लिखो? एरिया ऑफ को नहीं, condition of collinearity, sorry area नहीं, कंडीशन ऑफ कोलिनियरिटी। हेडिंग लगाइए condition of collinearity, condition of collinearity. आप लोग हेडिंग लगाइए कंडीशन ऑफ कोलिनियरिटी। कोई भी कोलिनियरिटी मतलब तीन पॉइंट क्या हो एक ही लाइन के अंदर लाई करे। आप लोगों ने एरिया ऑफ ट्रायंगल पढ़ा था अभी, अगर तीनों पॉइंट एक ही लाइन में लाई करेंगे तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो वही है इसकी कंडीशन क्या कि X one X two X three Y one Y two Y three one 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 is equal to zero. Condition of collinearity of three points, इसे आप ऐसे भी लिख दो, condition of collinearity of three points. उसकी कंडीशन आपकी ये है, determinant of X one X two X three Y one Y two Y three one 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 आपके क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तीसरी एप्लीकेशन लिखिए, straight equation of straight line, equation of, equation of straight line, equation of straight line passing through, passing through x one y one and x two comma y two. Straight line की इक्वेशन निकालनी है जो इस पॉइंट से और इस पॉइंट से क्या करे, पास करे। सो, इसकी जो इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन आएगी वो क्या आएगी, वो आएगी आपके पास X Y one, X one Y one one, X two Y two one is equal to zero. तो ये होगी आपकी application of determinants. पहली एप्लीकेशन हम लोगों ने पढ़ी थी एरिया ऑफ ट्रायंगल, दूसरी पढ़ी condition of collinearity for three points और तीसरी पढ़ी equation of straight line passing through two points. So आज का लेक्चर हम इतना ही रखते हैं, इस पे क्वेश्चन कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि सिंपल कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन ही है इनमें, सीधी वैल्यूज पुट करनी है, डिटरमिनेंट की वैल्यूज निकालनी है। अगर कभी कुछ कॉम्प्लेक्स बन जाए, अगर कभी कुछ कॉम्प्लेक्स बन जाए तो आप लोगों ने प्रॉपर्टीज पढ़ रखी है तो उसे अप्लाई करके आप लोग सॉल्व कर लोगे। सो, अगले लेक्चर में मिलते हैं adjoint and inverse of matrix के साथ।